अलो गाइस, welcome back to my channel, मेरा नामे चेतन सिदलिंग and इस वीडियो में हम देखेंगे top 10 websites for engineers तो गाइस, अगर आप engineering के student हो, इस वीडियो को आप लोग एंट तक देखिए इसमें मैं आप लोगों के साथ 10 website share करूँगा, ये सभी website आप लोगों को एक benefit देगा आपका skill develop होगा इन सभी website के through, सबसे पहले हम देखिएंगे top 1 website that is stack workflow अगर आप software developer हो, तो आप लोगों को इस website पे visit होना ही पड़ेगा, क्योंकि इसमें आप लोगों को सभी solutions मिलते हैं जब भी आप कोई भी software को develop करते हो, तो आप लोग ज़रूर error को face करोगे तो अगर आप लोगों को उस error का solution चाहिए, आप लोग इस website पे आके दूण सकते हो सबसे पहले मैं इस website को open करूँगा और आप लोगों को overview दिखाऊँगा इधर आप लोग search पे, जो search icon है ना, उसके ओपर आप लोग क्लिक कीजिए then आप लोग इधर error पेश करके उस error को दूण सकते हो suppose आप लोग python programming कर रहे हो और आप लोगों को indentation error जो और भी बहुत सरे errors आते है अगर आपने कोई भी error face किया है तो उस error को आप लोग इधर आके पेश कीजिए then आप लोग search के ओपर क्लिक करके solution को दूण सकते हो इसमें आप लोगों को बहुत सारे solution भी मिलेगा इस website में बहुत सारे software developers इस website को use करते है error को debug करने के लिए अब हम देखेंगे top second website that is geeks for geeks अगर आप लोगों को programming सीखना है अगर आप लोगों को programming के बार में tutorials के ओपर article पढ़ना है तो आप लोग इस website को visit कीजे geeks for geeks इसमें आप लोगों को सभी language के ओपर tutorials मिल जाएगा सबसे पहले मैं आप लोगों को इस website को open करके overview बताऊंगा अधर आप लोग देख सकते हो tutorials इसके ओपर आप लोग क्लिक करके इदर से data structures के ओपर tutorials है and gate के ओपर है और भी languages के ओपर आप लोगो tutorials इस website में आप लोगो मिलेगा ओके ए website totally it is for programming students जो लोग programming के field में जाना चाहते है और new new concept सीखना चाहते है उन लोगों के लिए ए website है आप लोगो कोई भी course को enroll करना है अगर आपको skills को upgrade कर रहा है programming field में या फिर technical field में non technical field में hardware में आप लोग इस website को visit के इदर से courses को enroll कर सकते हो लेकिन price Coursera में price बहुत हाई है compared to other e-learning website अगर हम Udemy से compare करेंगे तो Udemy में आप लोगो चीप price में course मिल जाएगा आप लोग enroll कर सकते हो वो भी low price में लेकिन Coursera में cost high है compared to other e-learning website लेकि इसमें quality content है और professor सभी top universities के professor है इस course era में जो professors आप लोगो teach करते हैं वो सभी top universities में teach करने वाले professors है अगर आप लोगो को कोई भी course को enroll करना है तो आप लोग से search करके अगर आप लोगो data analytics के उपर course करना है तो आप लोग इधर search करके उस course को enroll कर सकते हो और आप लोगो one month नई sorry one week free trial भी दिया जाता है guys यह था top third website अब हम देखेंगे top fourth website that is udemy यह भी एक e-learning website है इसमें आप लोगो सभी course cheap price में मिल जाएगा इसमें cost बहुत ही cheap है around अगर हम Indian currency की बात करेंगे तो 400 में आप लोगों को एक course मिल जाएगा और certificate and contents अभी आप लोगों को lifetime के लिए access मिल जाएगा इस website में आप लोग इधर search कर सकते हो सबोस आप लोगों को python programming सीखना है तो आप लोग python programming python type करके इधर से courses को enroll कर सकते हो और इसमें price cheap है compared to other year learning website बहुत सारे लोग इसी website को prefer करते हैं क्योंकि इसमें आप लोगों को बहुत सारे contents मिलेगा Udemy में बहुत सारे courses है compared to coursera and price भी low है इसले बहुत सारे लोग Udemy में course करते हैं अब हम देखेंगे top 5th website that is interesting engineering अगर आप लोगो tech news पढ़ना है daily आप लोग इस website को visit कीजिए इसमें सभी technology के related updates आप लोग पढ़ सकते हो अगर आप लोगो tech field में कुछ knowledge gain करना है daily updates जाना है related to technology आप लोग इस website को visit कीजिए interesting engineering अब हम देखेंगे top 6 website that is electronics for you अगर आप लोग को hardware के बार में knowledge gain करना है आप लोग इस website को visit कीजिए electronics for you इसमें आप लोग को सभी engineering hardware projects मिल जाएगा related to electronics अगर आप electrical and electronics engineering background से हो आप लोग इस website को visit कीजिए इसमें बहुत सारे आप लोग को project related articles मिलेगा और tutorials मिलेगा आप लोग projects को build कर सकते हो well guys this was top 6 website अब हम देखेंगे top 7th website that is new one projects अगर आप लोग को engineering projects को बनवाना है किसी से तो आप लोग इस website को visit कीजिए new one projects इसमें आप लोग को सभी engineering branch के related projects मिल जाएगा अगर आप लोग को mechanical engineering projects बनवाना है आप लोग इस website में आ कि उनको contact कर सकते हो and prototype आप लोग order कर सकते हो आप लोग एक बार visit कीजिए इस website में और detail में आप लोग और भी जान सकते हो अब हम देखेंगे top 8th website that is hacker rank अगर आप लोग को competitive programming के बार में सीखना है और practice करना है daily तो आप लोग इस website को visit कीजिए hacker rank इसको मैं open करूँगा और इसमें आप लोग को बहुत सारे tutorials मिलेगा practice कर सकते हो आप लोग competitive programming के लिए आप लोग इस website में practice कर सकते हो अगर आप लोग को google amazon जैसे interviews crack करना है आप लोग इस website पे visit होके इनके जो events है न हो सभी attend कीजिए and इसमें आप लोग बहुत सारे coding सीख सकते हो practice कर सकते हो आपका skill improve होगा इस website के through अब हम देखिंगे next website that is top 9th website इंडिया बिक्स अगर आप लोग को aptitude के लिए preparation करना है सभी interviews में aptitude तो पूचा ही जाता है well guys इंडिया बिक्स में आप लोग को बहुत सारे topics मिलेगा आप लोग सभी topics पढ़ सकते हो then आप लोग को explanation भी मिलेगा सभी answers के explanation इस website में आप लोग को मिलेगा and previous year aptitude question papers भी आप लोग को इस website में मिल जाएगा well guys this was top 9th website अब हम देखिंगे top 10th website that is CS electrical and electronics ये मेरा ही website है इस में आप लोग electrical, electronics and programming related articles पढ़ सकते हो and plus आप लोग questions को add कर सकते हो suppose आप लोग को programming में या फिर electronics के field में कोई doubt है तो आप लोग इस website पे visit हो के question को add कर सकते हो well guys मैं open करके आप लोग को बताऊंगा well guys इस landing page में आप लोग articles पढ़ सकते हो related to electrical, computer science and electronics और भी jobs के related, then road map के related, difference between के related और top things के उपर what is के उपर articles पढ़ सकते हो and आप लोग community के उपर click करके इधर आप लोग questions को add कर सकते हो and previous questions भी आप लोग पढ़ सकते हो अब मैं आप लोग को दिखाऊंगा कैसे question को add किया जाता है ask question के नीचे click here का button मिलेगा, इसके उपर आप लोग click करके question को add कर सकते हो, जो आपका doubt है इधर add कीजे, और कोई दूसरे लोग आके आपके question को answer जरूर देंगे, सबसे पहले आप लोग sign in कीजे, बाद में क्योंकि आपका time बचेगा अगर आप sign in नहीं करोगे तो आप लोग को email id, name, add करना पड़ता है बार बार, इसलिए आप लोग मैं आप लोग को suggest करूँगा कि आप लोग पहले my profile के उपर click करके login कीजे, या फिर sign up कीजे then आप लोग इधर से question add कीजे well guys इसमें आप लोग questions को भी पढ़ सकते हो, previous जो जो questions से न हो भी पढ़ सकते हो जो जो questions लोगों ने पूचा है इस website में, वो भी आप लोग पढ़ सकते हो बहुत सारे questions है, अगर आप लोग को answer भी देना है, तो आप लोग simply इसके उपर click करके नीचे answer add कर सकते हो your answer में, आप लोग आपका answer add कर सकते हो guys यह था top 10th website ए वीडियो आपको कैसा लगा, comment कीजे यह सभी website engineering students के लिए बहुत ही benefit है, guys thank you for watching this video, have a nice day